हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पेट में होने वाले कीड़ों के बारे में, जिसे वॉर्म इन्फेक्शन, कृमि संक्रमण या वॉर्म इन्फेस्टेशन कहते हैं। तो आज मैं आपको जानकारी दूंगी कि ये वॉर्म्स आपके पेट में आते कहाँ से हैं, इनकी वजह से आपके शरीर पर कौन से लक्षण प्रकट होते हैं और कैसे ये आपके शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि परमानेंटली इन वॉर्म से छुटकारा कैसे पा सकते हैं, आयुर्वेद के अनुसार वो होम रेमेडीज़, वो घरेलू नुस्खे क्या हैं, वो चिकित्सा क्या है और डाइट में आपको क्या लेना चाहिए जिससे बार-बार होने वाले इस इन्फेक्शन से आप अपने आप को बचा सकते हैं। तो इन सभी सवालों के जवाब के साथ मैं Dr. Sushila बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel times of Ayurveda में। तो फ्रेंड्स, ये वॉर्म्स होते हैं, परजीवी होते हैं, यानी पैरासाइट्स होते हैं। ये आपकी आंतों से पोषक तत्वों को चूसकर अपना पोषण प्राप्त करते हैं। यानी आप जो भी भोजन करते हैं तो उसका रस आपके शरीर को नहीं लगता और सीधा का सीधा कीड़ों का पोषण करता है। तो इस तरीके से आप एनीमिक होने लग जाते हैं, आप में वीकनेस आने लग जाती है। तो अब फ्रेंड्स, ये जानते हैं कि आयुर्वेद क्या कहता है। आयुर्वेद में वॉर्म्स को बहुत डिटेल से वर्णन किया गया है और इसके 20 टाइप्स बताए गए हैं। लेकिन आज की वीडियो में अपन सिर्फ और सिर्फ पेट में होने वाले कीड़ों के बारे में बात करेंगे। तो ये दो तरह के होते हैं। पहला होता है फीता कृमि, यानी कि जिसे फ्लैट वॉर्म्स कहा जाता है, और ये चपटे होते हैं और आयुर्वेद में इसे श्लेष्मज कृमि से कोरिलेट किया गया है। इसका मेन जो स्थान है वो आपका आमाशय या स्टमक होता है। ये दूषित भोजन और पानी के द्वारा आपके शरीर में प्रवेश करते हैं। साथ ही यदि आप कच्चे मांस का सेवन करते हैं, असात्म्य भोजन करते हैं और कफवर्धक चीज़ों का ज़्यादा सेवन करते हैं, यानी कि मीठी चीज़ों का ज़्यादा सेवन करते हैं, आपको भूख नहीं है और आप खाना खाते रहते हैं, इस तरीके से इनका इन्फेक्शन फैलता है। अब इसके लक्षण क्या आते हैं? इसका मेन लक्षण होता है आपका जी घबराना, आप में बेचैनी रहना, अरुचि रहना, खाने का मन नहीं करना और साथ ही आपके मुंह में पानी आता रहता है, मुंह से लार आती रहती है और इसमें आपके नाक में खुजली होती रहती है, आपको छींकें आती है, नाक, बच्चा बार-बार नाक को खुजलाता रहता है। और यदि ये ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो आपको वॉमिटिंग हो सकती है, आपको फीवर आ सकती है। तो ये सारे हैं श्लेष्मज कृमि के सिम्टम्स। अब सेकंड आता है अपने पिनवॉर्म, या जिसे अपन थ्रेड वॉर्म कहते हैं, और आयुर्वेद में इसे पुरुषज कृमि से कोरिलेट किया गया है और लोकल लैंग्वेज में इसे चुन्ने काटना कहा जाता है। ये मेनली इन्फेक्शन ज़्यादा देखने को मिलता है और यदि परिवार में एक जने को होता है तो ये इन्फेक्शन बहुत ही जल्दी सब में फैलता है। अब इसके लक्षण क्या हैं? इसका मेन लक्षण होता है आपकी गुदा द्वार यानी लैट्रिन के रास्ते पर खुजली आना, जलन होना, ये इसका लक्षण देखा गया है। और इसके साथ ही इसके अंदर आपको डायरिया यानी कि लूज मोशन हो सकता है, रात को नींद डिस्टर्ब होती है तो उसकी वजह से बच्चा रात को दांत पीसता रहता है और बेचैन रहता है। ये सारे के सारे इसके सिम्टम्स होते हैं। अब ये जानते हैं कि ये फैलते कैसे हैं। इसके अंदर ये आप मेन जो इनका स्थान होता है वो होता है आपका लार्ज इंटेस्टाइन यानी बड़ी आंत। बड़ी आंत से यदि ऊपर की तरफ आते हैं तो आपके मुंह से गंदी मल की सी दुर्गंध आती रहती है, फाउल स्मेल आती है। और यदि नीचे की तरफ जाते हैं तो ये नीचे की तरफ जाके गुदा के अंदर यानी लेटरिन के पास में ये अपने अंडे देती है। तो ये एकदम पतला चिकना पदार्थ होता है, उसमें अंडे देते हैं। और जब ये वहाँ से मूवमेंट करती है तो आपको इसके अंदर खुजली होती है। खुजली इतनी तेज़ चलती है कि बार-बार खुजलाते हैं तो और खुजलाने का मन करता रहता है। तो इसमें ये खुजली रात के समय ज़्यादा होती है, जब आप सोते हैं उसके दो घंटे के बाद में, या छोटे बच्चे होते हैं वो शाम के टाइम बेचैन होकर पैर पटकने लग जाते हैं, तो आप यदि आप उनके गुदा यानी लेटरिन वाले रास्ते को देखेंगे तो वहाँ पे वो एकदम लाल होता है। और कई बार तो ये इतने पतले यानी भेड़ की बाल की संरचना के एकदम वाइट कलर के होते हैं, वो आपको बाहर आए हुए भी दिखते हैं। तो इसके लिए आप सबसे पहले ये करें कि वहाँ पे कुछ भी चिकना जैसे नारियल का तेल या घी लगा के यदि आप हींग को वहाँ रखेंगे, उस हींग की स्मेल से वापस अंदर चले जाएंगे और बच्चे को एक बार टेम्परेरी आराम भी मिल जाएगा। अब इसके साथ ही ये जो वॉर्म्स कैसे फैलते हैं, इसमें यदि आप नीचे के जगह पे खुजली चल रही है और आप हाथ से खुजलाते हैं तो इसके अंडे आपके नेल्स पे या हाथ पे लग जाते हैं। उस हाथ को आप कहीं पर भी टच करेंगे और दूसरा नॉर्मल आदमी आके उस जगह को टच करेगा और वो अपने हाथ को मुंह में लेता है तो वो इन्फेक्शन उसमें जा सकता है। और इसके अंडे इतने पतले होते हैं कि इतने छोटे बारीक हैं कि ये सांस के द्वारा भी अंदर जा सकते हैं। तो इसमें आपको हाइजीन बहुत फॉलो करनी होती है। जब भी आप भोजन करें अपने बच्चों के या खुद के हाथों को अच्छे से वॉश करें, नेल्स कट करके रखें और नीचे गुदा के द्वार को एकदम साफ़ सुथरा रखें और अपनी बेड शीट्स वगैरह या जो उसके कपड़े हैं उनको टाइम टू टाइम वॉश करते रहें ताकि ये इन्फेक्शन परिवार के बाकी सदस्यों में न फैल सके। अब अपन फ्रेंड्स जानते हैं कि ये दोनों वॉर्म्स के अपन ने सिम्टम्स देखे हैं, उसके लक्षण देखे हैं। उसके साथ यदि बच्चे को भूख बहुत ज़्यादा लग रही है और कमज़ोर होता जा रहा है या भूख उसको नहीं लग रही है, उसका जी मिचलाता है, रात को वो दांत पीसता है, लेटरिन वाले एरिया पे उसको बार बार खुजली होती है, जलन होती है और उसके चेहरे पर वाइट वाइट स्पॉट्स देखे जाते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि उसके पेट में कहीं ना कहीं कीड़ों का इन्फेक्शन है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आयुर्वेद के अनुसार वो घरेलू नुस्खे क्या हैं। तो इसके अंदर एक वायुविडंग मेडिसिन आती है जो पंसारी की दुकान पर आपको आसानी से मिल सकती है और संहिताओं में और आयुर्वेद के अंदर विडंग को बहुत अच्छी मेडिसिन बताया गया, कृमिघ्न बताया गया है। तो इसे लाकर आप इसका पाउडर बनाइए, वो आधा चम्मच एक चम्मच शहद में मिक्स करके आप सुबह शाम उसको खाली पेट लीजिए। उसको लेने के बाद में आपको आधे एक घंटे तक कुछ नहीं खाना होता, तो ये आप ले सकते हैं। और उसके साथ ही आप ये नहीं लेके आप अजवाइन का प्रयोग कर सकते हैं। जो नॉर्मल अजवाइन होती है उसमें आधा चम्मच नमक डालिए, अजवाइन लीजिए और उसमें गुड़ मिला के उसकी आप गोलियां बना सकते हैं और वो दो दो गोली आप सुबह शाम ले सकते हैं। या वायुविडंग, अजवाइन, नमक, गुड़, इन सबको मिला के आप ले सकते हैं।
लेकिन इसके अंदर आपको खाली पेट लेना और कुछ ना कुछ मीठे का प्रयोग करना होता है। और जब भी आप ये मेडिसिन, ये ट्रीटमेंट फॉलो करें तो रात को सोते टाइम आपको लेग्जेटिव लेना है। लेग्जेटिव के अंदर आप त्रिफला का पाउडर है वो अरंड तेल में मिला के ले सकते हैं, या फिर आप इसमें मुलेठी का पाउडर ले सकते हैं रात को एक चम्मच। और यदि बच्चे पाउडर नहीं लेते हैं तो चार पांच काली मुनक्का उसको पानी में भिगो दीजिए, फिर उसको मैश करके वो पानी पिला सकते हैं। तो इसके अंदर ये लेना इसलिए ज़रूरी होता है कि जो वॉर्म्स हैं वो आपके लेटरिन के रास्ते से आराम से निकल सकें। तो ये घरेलू नुस्खे आप अपना सकते हैं। अब आते हैं अपन आयुर्वेद के अनुसार। आयुर्वेद क्या कहता है? तो आयुर्वेद में मेनली ये कहा गया अपकर्षण, यानी कि उन वॉर्म्स को बाहर निकाला जाए, जो भी ट्रीटमेंट लेके आप उनको बाहर निकालिए। फिर वो बनने से कैसे रुकें, इसके लिए उनकी प्रकृति विघात यानी कि जो उनकी नेचर है उसके ऑपोजिट आपको लेना है। वो कफ को बढ़ने से हो रहे हैं तो आपको कफ करने वाली चीज़ों का सेवन करना है, यानी कटु तिक्त कसाय रस का सेवन करना है, जिसमें यदि आप करेले का सेवन करते हैं तो आपको वॉर्म्स नहीं होंगे। आप नीम की पत्तियों का सेवन कर सकते हैं, नींबू का कर सकते हैं, आप अदरक है, लहसुन है, तोरई है, संजन की फली है, इस रस वाली हर चीज़ को खाने में प्रयोग कीजिए, आपको वॉर्म्स नहीं होंगे। अब सेकंड आता है अपने इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो ट्रीटमेंट में इसके अंदर कृमि मुदगर रस है, कृमि कुठार रस है या विडंगारिष्ट है, इनमें कोई भी मेडिसिन है वो सुबह खाली पेट ले सकते हैं, शाम को ले सकते हैं। और इसमें आपको लेने से पहले थोड़ा मीठा खाना होता है। इस मेडिसिन को आप सात से पंद्रह दिन तक कंटिन्यू ले सकते हैं। उसके बाद में आप महीने डेढ़ महीने का गैप देके फिर आप इस मेडिसिन को लीजिए। अब अपन जानते हैं कि ये कीड़े ना बने, इसके लिए आपको भोजन में क्या लेना चाहिए। तो भोजन के अंदर छाछ है वो बहुत ही अच्छी कृमिघ्न कहा गया वॉर्म्स को दूर करने के लिए। तो उस छाछ में आप थोड़ी सी अजवाइन डालिए, काला नमक डालिए और उसके अंदर छोंका लगाना होता है। छोंके के अंदर आपको हींग डालनी है और कड़ी पत्ता ये डाल के आप छोंक लगा के उस छाछ को खाने में आप लंबे समय तक प्रयोग कीजिए, जिससे आपको वॉर्म्स नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स, ये ट्रीटमेंट आपको इजीली अवेलेबल हो सकता है और किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता। तो नॉर्मल आदमी को भी छः महीने में ये ज़रूर फॉलो करना चाहिए और जिसके वॉर्म्स हैं उनको रिपीटेड फॉर्म करना चाहिए। और साथ ही आप अपने नज़दीकी आयुर्वेद डॉक्टर को दिखाकर मेडिसिन डिसाइड करके भी ले सकते हैं और इस तरीके से आप इन कीड़ों से परमानेंटली छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको और कोई इसके बारे में क्यूरीज हो, क्वेश्चंस हो तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछिए। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिले और उन लोगों के पास जानकारी जा सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।